आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे tamatar और soya chunks या nutri कैसे बना सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, इजी और क्विक रेसिपी है और बहुत डिफरेंट होता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये सिंपल स्टेप्स follow करके और फिर हमें फीडबैक अपना सेंड कीजिएगा हमारे फेसबुक और Instagram page Kashmir food fusion पे। तो पहले इंग्रेडिएंट्स हमने लिया है soya chunks 250 ग्राम, tamatar हमने आधा किलो लिया है और मस्टर्ड ऑयल। हमने एक पतीले में पानी लिया है, उसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच नमक। फिर इसमें हम डाल देंगे soya chunks या nutri. इनको उबालना है पानी में नमक वाले, इसे सॉफ्ट हो जाते हैं और थोड़ा सा इनमें टेस्ट भी अच्छा आता है। तो ये देखिए हम इनको उबाल रहे हैं। इनको तकरीबन पाँच मिनट तक आप उबालेंगे या दस मिनट तक, जब तक ये सॉफ्ट हो जाएंगे। ये देखिए, फिर आपको ये पानी फेंकना है, soya chunks को वॉश करना है और इस तरीके से सारा पानी इनका निचोड़ देना है। तो ये पानी निचोड़ देना है आपको और वॉश भी करने हैं पहले। फिर स्क्वीज़ करके सारा पानी आप इनको सेपरेट रखेंगे बोल में। मस्टर्ड ऑयल या कशुर तेल लेंगे आप एक प्रेशर कुकर में या पैन में। गर्म होने के बाद, स्मोक निकलने के बाद इसमें हम फ्राई करेंगे ये nutri या soya chunks जो स्क्वीज़ की थी हमने, जिनका पानी निकाल दिया था। nutri को आपको अच्छे से फ्राई करना है, कच्चे नहीं रहने चाहिए ये। तो तेल कितना आप लेंगे वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, कितनी क्वांटिटी आप यूज़ करेंगे। तो ये जब फ्राई हो जाएंगे आप इनको फिर निकाल के रख दीजिएगा सेपरेट प्लेट या बोल पे। और सेम ऑयल में आप डाल देंगे दो दालचीनी की स्टिक्स, एक बड़ी इलायची या बुडल, तीन लौंग या रोंग, तीन दाल छोटी इलायची या निचल। इन मसालों को हल्का सा सौते करेंगे आप तेल पे। फिर डाल देंगे हम इसमें एक कटा हुआ प्याज गंड। तो प्याज को आपको अच्छे से ब्राउन करना है। ये सब मैं प्रेशर कुकर में ही कर रही हूँ क्योंकि मैं इसी में tamatar कुक करूँगी। तो ये देखिए जब प्याज ब्राउन हो जाएंगे, आप टमाटो की प्यूरी जो आपने बनाई थी वो हमने ऐड कर दी है इसमें। तो मैं आपको क्विकेस्ट और ईजीएस्ट मेथड दिखाऊंगी tamatar फ्राई करने का और कुक करने का। तो प्रेशर कुकर में tamatar ऐड करने के बाद डाल देंगे नमक एक छोटी चम्मच, जिंजर गार्लिक का पेस्ट या गार्लिक दो छोटी चम्मच और सारे स्पाइसेस जैसे कि लाल मिर्च या बाजल मिर्च runwangan हम डाल रहे हैं यहाँ पे दो छोटी चम्मच, फेनल सीड पाउडर या बादियान एक छोटी चम्मच, जिंजर पाउडर या शौंठ आधी छोटी चम्मच और हल्दी या लेदर आधी छोटी चम्मच। तो ये सारे स्पाइसेस मैंने tamatar में ऐड कर दिए हैं प्रेशर कुकर में ही। और अब मैं इसकी विसल बंद करूँगी। उससे ऐसा होगा कि जो ये पानी है tamatar का सारा वो एब्जॉर्ब हो जाएगा और ये हाफ जो फ्राई हो जाएंगे वो प्रेशर कुकर में ही हो जाएंगे विसल से ही। तो हम यहाँ पे डाल रहे हैं टमाटो केचप एक बड़ी चम्मच, इससे इसमें खट्टापन आता है और रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट आता है, वाजवान जैसा।
तो ये देखिए हमने लिड क्लोज़ की और चार से पाँच विसल्स तक आप इसको ऐसे ही कुक होने देंगे। तो विसल ओपन करने के बाद आप देखेंगे tamatar कितने रिड्यूस हो चुके हैं, श्रिंक हो चुके हैं। पानी तो इनका सारा ऑलरेडी एब्जॉर्ब हो चुका है और ये ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको फर्दर फ्राई करेंगे ताकि ये स्टिक ना करे, इसलिए हम इनको स्टर करते रहेंगे और फ्राई करने देंगे। देखिए ये रिड्यूस हो चुके हैं, पूरी तरीके से फ्राई हो चुके हैं, तेल साइड्स पे आ चुका है इसके। तो इस स्टेज में हम डाल देंगे जो हमने फ्राई की थी nutri या सोया चंक, वो भी इसी में। हल्का सा आप इनको फ्राई करेंगे tamatar के साथ और फिर पानी ऐड करेंगे। पानी आपको बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि nutri ऑलरेडी ऑलमोस्ट कुक हो चुकी होती है फ्राइंग में। तो अब इसमें tamatar और करी का टेस्ट जाए, इसलिए हम पानी ऐड कर रहे हैं और इसको फिर से विसल बंद रखेंगे। पहले हम डाल रहे हैं इसमें कटा हुआ धनिया या दानवल। अब प्रेशर कुकर की लिड क्लोज़ करके हम इसको दो या तीन विसल्स मैक्सिमम कुक करेंगे। तो लिड ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं जो tamatar और nutri है वो तैयार है। ये काफ़ी डिफरेंट बनता है और अच्छा टेस्ट में होता है। आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा ऐसे और फिर फीडबैक सेंड कीजिएगा। इसको हॉट राइस के साथ सर्व किया जाता है। आप चाहे तो रोटी के साथ भी खा सकते हैं।